डियर स्टूडेंट, अगर आपको भी किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो खींचना है और क्रॉप करना है। तुरंत पाँच सेकंड में उस क्वेश्चन का आंसर वीडियो सॉल्यूशन के साथ आपको मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड का हो, Rajasthan बोर्ड का हो या अदर किसी भी बोर्ड का हो, या क्लास छः से बारह IIT-JEE NEET या फिजिक्स Chemistry Biology मैथ के इन सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौ से बारह के बच्चों के लिए Live Classes Hindi Medium और English Medium में चल रही है। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे इस एप्लीकेशन पर पढ़ाई कर रहे हैं। डाउटनट के इस एप्लीकेशन को अभी डाउनलोड कीजिए, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में।
विज्ञान में अब मिलकर फोड़ेंगे 90 प्लस 2021 की बोर्ड एग्जाम में। अगर आप कक्षा टेंथ के छात्र हैं और 2021 की बोर्ड एग्जाम में शामिल हैं और विज्ञान में आप 90 प्लस बनाना चाहते हैं 2021 की बोर्ड एग्जाम में, तो ये वीडियो आपको शुरू से अंत तक देखना है। तो आज के इस वीडियो में हम कक्षा 10 विज्ञान रिवीजन वीडियो है हमारा फाइनल शॉर्ट जो हम पढ़ने वाले हैं, और 2021 की बोर्ड एग्जाम के अनुसार यानी संशोधित पाठ्यक्रम के अनुसार हम आज के इस वीडियो में चैप्टर नंबर टू आपके मानव तंत्र यानी Human system, और ये वाला जो चैप्टर है ये काफ़ी बच्चों को परेशान करता है कि सर इस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आएंगे, किस टाइप के आएंगे और इसके मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमें बता दीजिए ताकि हम उन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार करें और इस चैप्टर से जितने भी आपके जितने भी मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं उन क्वेश्चंस को हम आराम से बोर्ड एग्जाम में कर सकें। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं, क्योंकि इससे जो खास क्वेश्चन है, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो आपके सेलेक्टेड क्वेश्चन है, उन क्वेश्चंस को हम करने वाले हैं और आपको केवल यही पढ़ना है, इनके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। यानी आपको ये वीडियो शुरू से अंत तक देखना है। तो आज के इस वीडियो में हम चैप्टर टू आपके मानव तंत्र, अब मानव तंत्र वाला जो चैप्टर है वो इस बार कितने मार्क्स का कर दिया गया है, छः मार्क्स का कर दिया गया है। और इस अध्याय से बोर्ड परीक्षा 2021 में एक प्रश्न पूछा जाएगा जो कितने अंक का आएगा, छह अंक का आएगा। यानी एक क्वेश्चन आएगा, बड़ा क्वेश्चन आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, जो कितने मार्क्स में आएगा, छह मार्क्स में आएगा। यानी आंतरिक विकल्प है वो आपको इस क्वेश्चन में दिया जाएगा। यानी दो या तीन क्वेश्चन एक क्वेश्चन में आपके शामिल होंगे, जो आपके टोटल कितने नंबर का आएगा, छह नंबर का आएगा। और अगर अभी तक आपने चैप्टर फर्स्ट का रिवीजन वीडियो नहीं देखा है तो उस चैप्टर का रिवीजन वीडियो भी आप देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां जाकर आप चैप्टर वन जो भोजन और मानव स्वास्थ्य है उसका रिवीजन वीडियो भी देख सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन आपको दिया गया है और इस क्वेश्चन में आपके कितने ऑप्शन हैं, तीन ऑप्शन है। ए ऑप्शन में भी क्वेश्चन है, बी ऑप्शन में भी क्वेश्चन है और सी ऑप्शन में भी क्वेश्चन है। इस प्रकार का क्वेश्चन आपके Board exam 2021 में विज्ञान के पेपर में इस चैप्टर से क्वेश्चन है वो इस प्रकार से पूछा जाएगा। ओके, यानी ऑप्शन में क्वेश्चन आएंगे, आंतरिक विकल्प आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा जिसमें तीन क्वेश्चन इसमें हैं।
इसमें पहला क्वेश्चन है वो क्या है, श्वसन किसे कहते हैं, यानी श्वसन की आपको परिभाषा लिखनी है। अब देखिए इस चैप्टर से एक क्वेश्चन आएगा, कितने नंबर का आएगा, छह नंबर का। तो यहाँ पर तीन क्वेश्चन है, यानी तीनों क्वेश्चन आपके दो दो मार्क्स के हैं। ये भी आपके टू मार्क्स का है और ये क्वेश्चन भी आपके दो अंक का है और ये क्वेश्चन भी आपके दो अंक का है। तो तीनों क्वेश्चन आपके छह मार्क्स के होंगे, यानी एक क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको दो विकल्प भी दिए जा सकते हैं, तीन विकल्प भी दिए जा सकते हैं, यह आपको ध्यान रखना है। तो इसमें पहला क्वेश्चन क्या है, श्वसन किसे कहते हैं, यानी आपको श्वसन की परिभाषा बतानी है। तो सबसे पहले आपको लिखना है कि कौन से विकल्प में है, तो यहाँ पर ए विकल्प आपको लिखना है, उसके बाद में इसका आंसर लिखना है। तो देखिए श्वसन आपको हेडिंग में लिखना है, बहुत ही अच्छे से लिखना है और उसके आगे इसकी परिभाषा लिखनी है। अब देखिए श्वसन की परिभाषा क्या होती है कि पर्यावरण, रक्त एवं कोशिकाओं के बीच जो गैसें हैं, गैसें कौन कौन सी हैं, एक तो CO2 है यानी कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरी क्या है O2 यानी ऑक्सीजन गैस के विनिमय को क्या कहा जाता है, श्वसन कहा जाता है। यानी श्वास लेने की जो प्रक्रिया है उसको क्या कहते हैं, श्वसन कहते हैं। पर्यावरण, रक्त एवं कोशिकाओं के बीच गैसों के विनिमय को क्या कहा जाता है, श्वसन कहा जाता है। ये आपको इसमें ध्यान रखना है। ब ऑप्शन में आपको क्वेश्चन दिया गया है कि मानव श्वसन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। तो ये आपकी बुक में मिल जाएगा आपको मानव श्वसन तंत्र का नामांकित चित्र। ओके, यानी मानव श्वसन तंत्र का जो नामांकित चित्र है यह आप बुक में देख सकते हैं, इसका डायग्राम आपको बुक में मिल जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है आपके सह विकल्प में दिया गया है, सह ऑप्शन में आपको क्वेश्चन दिया गया है कि श्वसन की क्रियाविधि समझाइए। तो श्वसन की क्रियाविधि 2021 की बोर्ड एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से तैयार करना है। तो देखिए सबसे पहले आपको हेडिंग में लिखना है श्वसन की क्रियाविधि, इसके आगे इसके बारे में लिखना है। तो देखिए श्वसन क्रिया के दौरान, श्वसन क्रिया के दौरान वायुमंडलीय O2 युक्त वायु शुद्ध वायु को फेफड़ों में भरा जाता है। यानी श्वसन क्रिया के दौरान वायुमंडलीय O2 युक्त वायु है, जिसको शुद्ध वायु के शुद्ध वायु भी हम कह सकते हैं, उसको फेफड़ों में भरा जाता है और फेफड़ों से जो CO2 है, CO2 युक्त वायु है, जिसको हम क्या कह सकते हैं, अशुद्ध वायु कह सकते हैं। यानी O2 युक्त जो वायु है उसको शुद्ध वायु कहेंगे और जो CO2 युक्त वायु है उसको क्या कहेंगे, अशुद्ध वायु कहेंगे। यह आपको ध्यान रखना है। और उसको बाहर निकाला जाता है। O2 युक्त वायु है उसको फेफड़ों में भरा जाता है और CO2 युक्त वायु है जो अशुद्ध वायु है उसको बाहर निकाला जाता है। फेफड़ों में समय फूलने व पिचकने की जो क्षमता है वो नहीं होती है, बल्कि वक्ष गुहा के आयतन के घटने व बढ़ने से फेफड़े फूलते व पिचकते हैं।
ओके, और वायुमंडलीय जो वायु है वो श्वसन मार्ग से होते हुए फेफड़ों में भर जाती है। फेफड़ों की जो वायु कुपिकाएं हैं उनकी सतह पर गैसों CO2 व O2 का विनिमय होता है और वक्ष गुहा का आयतन कम हो जाता है और फेफड़े वो चिपक जाते हैं। यानी श्वसन क्रिया के दौरान वायुमंडलीय O2 युक्त वायु शुद्ध वायु को फेफड़ों में भरा जाता है और फेफड़ों से CO2 युक्त वायु अशुद्ध वायु को बाहर निकाला जाता है और फेफड़ों में जो समय फूलने व पिचकने की जो क्षमता होती है, कैपेसिटी होती है, वो नहीं होती है, बल्कि वक्ष गुहा के आयतन के घटने व बढ़ने से फेफड़े फूलते व पिचकते हैं और वायुमंडलीय वायु श्वसन मार्ग से होते हुए फेफड़ों में भर जाती है। फेफड़ों की जो वायु कुपिकाएं हैं उनकी सतह पर गैसों CO2 व O2 का विनिमय होता है और वक्ष गुहा का आयतन है वो कम हो जाता है और फेफड़े है वो चिपक जाते हैं। ये आंसर आपको इसमें लिखना है। क्वेश्चन नंबर दो आपको दिया गया है, इसमें भी आपके तीन ऑप्शन में क्वेश्चन है, जिसमें पहला क्वेश्चन है आपके ऑप्शन ए में मादाओं में प्राथमिक लैंगिक अंग का नाम लिखिए। यानी मादा में जो प्राथमिक लैंगिक अंग है वो उसका नाम आपको बताना है और मादाओं में जो प्राथमिक लैंगिक अंग है उसका क्या नाम होता है? अंडाशय। मादाओं में प्राथमिक लैंगिक अंग का नाम क्या है? अंडाशय। तो ये अंडाशय है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में वह ऑप्शन में दिया गया है कि मादा जनन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। तो मादा जनन तंत्र का जो नामांकित चित्र है वो आपको बुक में मिल जाएगा, इसका डायग्राम वो आपको अच्छे से तैयार करना है, प्रैक्टिस करना है, ताकि आप बोर्ड एग्जाम तक इस चित्र को, इस डायग्राम को अच्छे से समझ पाएँ। उसके बाद में सह ऑप्शन में आपको क्वेश्चन दिया गया है कि मानव प्रजनन की दो अवस्थाओं को समझाइए। मानव प्रजनन की जो दो अवस्थाएं हैं उनको आपको समझाना है। तो मानव प्रजनन की दो अवस्थाएं, जिसमें पहली अवस्था का नाम क्या है? युग्मक जनन। पहली अवस्था का नाम क्या है? युग्मक जनन। तो युग्मक जनन क्या होता है कि वृषण एवं अंडाशय में अगुणित युग्मकों के निर्माण की जो विधि होती है, जो मेथड होती है, उसको क्या कहते हैं? युग्मक जनन कहते हैं। यानी वृषण एवं अंडाशय में अगुणित युग्मकों के निर्माण की विधि को क्या कहते हैं? युग्मक जनन कहते हैं। और इस क्रिया में नर में शुक्राणुओं का और मादाओं में अंडाणुओं का निर्माण होता है। यानी इस क्रिया में युग्मक जनन वाली जो क्रिया है उस क्रिया में नर में तो शुक्राणु है उनका निर्माण होता है, और जो मादा है, जो स्त्री है, उनमें किसका निर्माण होता है? अंडाणुओं का। नर में शुक्राणु बनने की जो क्रिया है उसको क्या कहते हैं? शुक्र जनन कहते हैं। नर में शुक्राणु बनने की क्रिया क्या कहलाती है? शुक्र जनन कहलाती है। और मादा में यानी स्त्री में अंडाणु के निर्माण की जो क्रिया है उसको क्या कहते हैं? अंडजनन कहते हैं। तो ये जो मैंने बताया है आपको, आंसर बताया है, ये आपको युग्मक जनन में अच्छे से लिखना है। अब देखिए दूसरी अवस्था है आपके निषेचन। निषेचन क्या होता है? तो यह क्रिया मादा यानी मनुष्य स्त्री की अंडवाहिनी में संपन्न होती है। यह क्रिया मादा मनुष्य स्त्री की जो अंडवाहिनी होती है उसमें संपन्न होती है और इस क्रिया के दौरान नर के शुक्राणु व मादा के अंडाणु संयुग्मित होते हैं, जुड़ते हैं, जिसके फलस्वरूप युग्मनज यानी जायगोट का निर्माण होता है और यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? निषेचन कहलाती है। यानी यह क्रिया मादा मनुष्य स्त्री की जो अंडवाहिनी है उसमें संपन्न होती है और इस क्रिया के दौरान नर के शुक्राणु व मादा के अंडाणु संयुग्मित होते हैं, जिसके फलस्वरूप जो भ्रूण है, जो युग्मनज है, उसका निर्माण होता है और यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? निषेचन कहलाती है। अगला क्वेश्चन है आपके क्वेश्चन नंबर तीन, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके दो ऑप्शन में आपको, दो विकल्प के रूप में आपको एक क्वेश्चन दिया गया है, जिसमें ए विकल्प में क्वेश्चन है आपके मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए, यानी मानव उत्सर्जन तंत्र का आपको नामांकित चित्र बनाना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर यानी जो मानव उत्सर्जन तंत्र है इसका डायग्राम, इसका चित्र आपको बुक में मिल जाएगा, तो वहां जाकर आप अच्छे से देख सकते हैं और अच्छे से इसको बना सकते हैं। और ब विकल्प में जो क्वेश्चन दिया गया है आपको कि नाइट्रोजन अपशिष्ट के जो प्रकार हैं उनको उदाहरण सहित समझाइए। नाइट्रोजन अपशिष्ट है वो कितने प्रकार का होता है? यहाँ पर तीन प्रकार का होता है, तो इन तीनों प्रकार के बारे में आपको लिखना है। यहाँ पर नाइट्रोजन अपशिष्ट के प्रकार, तो इसमें पहला क्या है? अमोनिया। अमोनिया के बारे में पढ़ेंगे कि अमोनिया क्या होता है। तो इसके उत्सर्जन के लिए अधिक जल की आवश्यकता होती है, यानी अमोनिया का उत्सर्जन है तो इसके लिए ज़्यादा जल की आवश्यकता होती है। अतः अनेक मछलियां, उभयचर, जलीय कीट अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं और इन्हें क्या कहते हैं? अमोनोटेलिक कहते हैं। यानी अमोनिया इसके उत्सर्जन के लिए अधिक जल की आवश्यकता होती है, अतः अनेक मछलियां, उभयचर, जलीय कीट अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है? अमोनोटेलिक कहा जाता है। सेकंड है आपके यूरिया। कोशिकाओं द्वारा उत्सर्जित अमोनिया को यकृत यूरिया में बदल देता है, यानी कोशिकाओं द्वारा उत्सर्जित जो अमोनिया है उसको यकृत यूरिया में बदल देता है, जिसे फेफड़ों द्वारा शरीर से बाहर निकाला जाता है। और जो स्तनधारी जंतु हैं और जो समुद्री मछलियां हैं वो यूरिकोटेलिक कहलाते हैं। यानी कोशिकाओं द्वारा उत्सर्जित अमोनिया को यकृत यूरिया में बदल देता है, जिसे फेफड़ों द्वारा शरीर से बाहर निकाला जाता है। और जो स्तनधारी जंतु हैं और जो समुद्री मछलियां हैं वो क्या कहलाते हैं? यूरियोटेलिक कहलाते हैं। तीसरा है आपके यूरिक अम्ल, यानी यूरिक एसिड क्या होता है? तो पक्षियों, सरीसृपों, कीटों आदि में अमोनिया को यूरिक अम्ल में परिवर्तित करते हैं। जो पक्षी हैं, जो सरीसृप हैं, जो कीट हैं आदि में अमोनिया को यूरिक अम्ल में बदला जाता है, परिवर्तित किया जाता है। और ऐसे जंतु ऐसे जंतुओं को क्या कहते हैं? यूरिकोटेलिक कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपको दिया गया है और क्वेश्चन नंबर चार है आपके चार विकल्प में है। इसमें पहला विकल्प है ए। इसमें क्या क्वेश्चन दिया गया है कि मानव हृदय का नामांकित चित्र बनाइए। तो मानव हृदय का जो नामांकित चित्र है वो आपको बुक में देखना है, इसका आंसर और डायग्राम को अच्छे से देखना है, अच्छे से उसको बनाना है, ताकि आप बोर्ड एग्जाम तक इस क्वेश्चन का आंसर अच्छे से तैयार कर सकें। उसके बाद में ब विकल्प में इस क्वेश्चन का आंसर दिया गया है। ब विकल्प में क्वेश्चन दिया गया है कि रक्त के चार कार्य बताइए, यानी आपको रक्त के चार कार्य लिखने हैं, ब्लड के चार कार्य लिखने हैं। और ब्लड के चार कार्य क्या क्या होते हैं तो वो आप देख सकते हैं। इसमें मैंने चार पॉइंट में लिखा है। पहला पॉइंट क्या है कि रक्त है वो प्रतिरक्षियों द्वारा रोगों से शरीर की रक्षा करता है। कि जो रक्त होता है, जो ब्लड होता है, वो प्रतिरक्षियों द्वारा रोगों से शरीर की रक्षा करता है। और दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा कार्य है कि यह पचे हुए भोजन को शरीर के विभिन्न भागों की कोशिकाओं में पहुंचाता है। यानी जो रक्त होता है वो पचे हुए भोजन को शरीर के विभिन्न भागों की कोशिकाओं में पहुंचाता है। और तीसरा कार्य क्या है कि रक्त टूटी फूटी मृत कोशिकाओं को यकृत और प्लीहा में पहुंचाता है, जहां वे नष्ट हो जाती हैं। यानी जो रक्त होता है वो टूटी फूटी मृत कोशिकाओं को यकृत और प्लीहा में पहुंचाता है, जहां वे नष्ट हो जाती हैं। और इसमें चौथा कार्य क्या है कि रक्त भोजन से अवशोषित पोषक तत्वों को इकट्ठा करके सारे ऊतकों में पहुंचाता है। यानी जो रक्त होता है वो भोजन से अवशोषित पोषक तत्वों को इकट्ठा करके, पोषक तत्वों को इकट्ठा कर लेता है और उनको इकट्ठा करके सारे ऊतकों में पहुंचाता है। तो ये काम कौन करता है? रक्त करता है। तो ये रक्त के कार्य ये आपके इम्पोर्टेंट हैं। 2021 की बोर्ड एग्जाम में रक्त के कार्य वो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए क्वेश्चन आपको अच्छे से तैयार करना है।
सह विकल्प में आपको क्वेश्चन दिया गया है कि लार ग्रंथि द्वारा स्रावित एंजाइम का नाम लिखिए, यानी लार ग्रंथि के द्वारा जो स्रावित एंजाइम है उसका आपको नाम बताना है। तो लार ग्रंथि द्वारा स्रावित एंजाइम कौन है? टाइलिन या एमाइलेज एंजाइम। लार ग्रंथि द्वारा स्रावित एंजाइम का नाम क्या है? टाइलिन या एमाइलेज एंजाइम, ये आपको इसमें लिखना है। उसके बाद में दह विकल्प में आपको क्वेश्चन दिया गया है कि वर्षण द्वारा स्रावित हार्मोन का नाम लिखिए। तो वर्षण द्वारा स्रावित हार्मोन कौन है? टेस्टोस्टेरोन। यह आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे पूछा जाता है कि अंडाशय द्वारा, यहाँ पर वर्षण द्वारा स्रावित हार्मोन के नाम पूछे कि वर्षण द्वारा स्रावित हार्मोन के नाम क्या है? टेस्टोस्टेरोन। अगर आपसे अंडाशय द्वारा स्रावित हार्मोन का नाम पूछा जाता पूछा जाए बोर्ड एग्जाम में तो आप क्या लिखेंगे? इसका आंसर सभी बच्चों को कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है और ये क्वेश्चन आपके तीन विकल्प में दिया गया है। इसमें पहला विकल्प आपके क्या है कि पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए, यानी पाचन तंत्र का नामांकित चित्र आपको बनाना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको बुक में मिल जाएगा, अच्छे से आपको तैयार करना है। सेकंड क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है कि जठर रस में उपस्थित एंजाइम के नाम लिखने हैं और उनके कार्य लिखने हैं कि जठर रस में कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है और कौन कौन से एंजाइम उपस्थित होते हैं और उन एंजाइमों के क्या कार्य हैं। तो देखिए जठर रस में उपस्थित एंजाइम, जठर रस में तीन प्रकार के एंजाइम हैं वो उपस्थित होते हैं, पाए जाते हैं। कौन कौन से हैं? इसमें पहला क्या है? पेप्सिन, दूसरा है आपके रेनिन और तीसरा आपके जठर लाइपेज। देखिए जठर रस में जो उपस्थित एंजाइम है वो कौन कौन से हैं? पेप्सिन है, रेनिन है और जठर लाइपेज है। अब इनके क्या क्या कार्य हैं तो वो आप कार्य देख सकते हैं। इसमें पहला कार्य क्या है? पेप्सिन का, यानी पेप्सिन एंजाइम है वो भोजन में उपस्थित प्रोटीन घटक को प्रोटीओजेज व पेप्टोन में बदल देता है। यानी पेप्सिन एंजाइम है वो भोजन में उपस्थित प्रोटीन घटक को प्रोटीओजेज व पेप्टोन में बदल देता है। और दूसरा एंजाइम कौन है? रेनिन। अब देखिए रेनिन एंजाइम का क्या कार्य है तो रेनिन एंजाइम नवजात शिशुओं में दुग्ध प्रोटीन को पाचन में मदद करता है, यानी दुग्ध प्रोटीन के पाचन में मदद करता है। रेनिन एंजाइम है वो नवजात शिशुओं में दुग्ध प्रोटीन के पाचन में मदद करता है। और तीसरा जो एंजाइम है जठर लाइपेज। अब देखिए जठर लाइपेज का क्या कार्य है तो जठर लाइपेज एंजाइम है वो वसाओं का आंशिक पाचन करता है।
यह आपको इसमें ध्यान रखना है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि प्राथमिक श्वसनी किसे कहते हैं। तो प्राथमिक श्वसनी किसे कहते हैं यह आपको हेडिंग में लिखना है और इसके आगे इसकी आपको डेफिनेशन लिखनी है। यानी प्राथमिक श्वसनी किसे कहते हैं, तो देखिए श्वास नली वक्ष गुहा पहुंचकर दाहिनी व बाहिं दो शाखाओं में बट जाती है। यानी जो श्वास नली है वो वक्ष गुहा पहुंचकर दाहिनी व बाईं दो शाखाओं में बंट जाती है और प्रत्येक शाखा अपनी ओर के फेफड़े में प्रवेश करती है और इन शाखाओं को ही क्या कहा जाता है, प्राथमिक श्वसनी कहा जाता है। यानी जो प्राथमिक श्वसनी है श्वास नली वक्ष गुहा पहुंचकर दाहिनी व बाहिं दो शाखाओं में बट जाती है और प्रत्येक शाखा अपनी ओर के फेफड़े में प्रवेश करती है और इन शाखाओं को ही क्या कहा जाता है, प्राथमिक श्वसनी कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन भी आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके 2021 की बोर्ड एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इस क्वेश्चन को भी आपको बहुत ही अच्छे से तैयार करना है।